आज हमने डिसाइड किया था कि हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ हम क्वेश्चंस करने वाले, क्वेश्चंस के एडजस्टमेंट समझेंगे, ठीक है ना। उसके बाद फिर जीएसटी और फिर आगे। चलिए, अलीशा का भी आ गया, कृष्णा का भी आ गया। बंद कर दो। इसमें देखो फर्स्ट क्वेश्चन तो हर बच्चे का हो गया है, तो इसमें मुझे कुछ कराना नहीं है। फर्स्ट क्वेश्चन डन, मैं लिख भी देता हूं, अब बताते जाइएगा। सेकंड क्वेश्चन भी डन हो चुका है सर। थर्ड क्वेश्चन में कोई डाउट है एडजस्टमेंट में? अभी जो भी डाउट हो ना आप पूछ लेना, मैं कराता चला जाऊंगा। थर्ड क्वेश्चन में एडजस्टमेंट में डाउट, कोई भी स्टूडेंट हो, लाइव वाला स्टूडेंट हो या फिर डाउट आपने लिख देना, ठीक है ना। बुक कौन सा है सर? JR Monga है। बुक आप सभी को परचेज करना है, नियर बाय शॉप से मिल जाएगा, नहीं तो मैंने चैट कमेंट में भी डाला हुआ है, ग्रुप में जाके देखेंगे आपको मिल जाएगा। बुक JR Monga है और आप बुक जाके देखेंगे तो आपको कमेंट में भी मिल जाएगा उसमें, ठीक है ना। तुषार JR Monga, एक ही बुक है, प्रोग्राम और ऑनर्स सभी के लिए। क्वेश्चन नंबर आपका ये भी हो गया था। क्वेश्चन नंबर कौन सा है सर? क्वेश्चन 5, इसको मुझे करवाना है ना, नहीं दिया, चलो आज ये कर लेते हैं। चलो पहले हम इसको तो मैं ही कराऊंगा पूरा। इसमें बताइए डाउट। इसमें एक डाउट आया मैनेजर कमीशन, तो मैनेजर कमीशन जो आफ्टर वाला था ना आपका, आफ्टर वाला जो कि हम 5 बटे में 105 करते थे, वैसे करोगे हो जाएगा, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन में।
एंटर नहीं, ये आफ्टर वाला नहीं है, बिफोर है। जब कुछ नहीं बोला हो तो बिफोर वाला है, ठीक है, ये बिफोर वाला होगा। आज आपकी फर्स्ट क्लास है। final account हमारा एंडिंग स्टेज पे है तुषार, और डाउट का आप एक बार चैट में भेजो, डाउट नंबर कौन सा गिवन है, चैट में भेजो जैस्मिन, और किस पे सेंड कर रहे हो आप डाउट। चलिए, इसमें एडजस्टमेंट तो है नहीं बताने वाला, ये हमने कर लिया। ये तो वीडियो आपको होगा ऑलरेडी, बस मुझे अरेंज करके बताना है। ये भी कर लिया हमने। आ जाते हैं हम। चलिए, इस क्वेश्चन को होमवर्क में दिया गया था 11 को। मैं हर एक एडजस्टमेंट को अच्छे से समझा देता हूं और कर देता हूं, आपका काम रहेगा इसको करना, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 11, मैं यहाँ एडजस्टमेंट, चलिए एक एक एडजस्टमेंट पढ़ते जाते हैं और आपको समझाते जाएंगे। फर्स्ट एडजस्टमेंट कहता है स्टॉक का मार्केट वैल्यू और कॉस्ट, तो हमें यहाँ पे लेना होता है दोनों में से लोअर, तो यहाँ पे ये लिया जाएगा। तो एडजस्टमेंट नंबर 1, आपका जो क्लोजिंग स्टॉक है वो अमाउंट, मैंने CS लिखा है क्लोजिंग स्टॉक को, लिखना है आपने 25,600, और ये अमाउंट कितनी जगह चले जाएगा सर? दो जगह जाना है, ये एक चला जाएगा ये ट्रेडिंग में, ट्रेडिंग के क्रेडिट में, और एक चला जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में, है ना। चलो जी, दूसरे एडजस्टमेंट में सारे एडजस्टमेंट ऐसे कर दूंगा जिससे सिंपल हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि पूरा क्वेश्चन करने में तो बहुत टाइम लगेगा। कहता है 6,000 रुपए paid mister Red against bills payable, debit by mistake mister Green's include in the list of sundry debtor. हमने पेड किसको किया? हमने पेड किया है रेड, जो कि बिल्स पेबल था, अगेंस्ट बिल्स पेबल। तो अब हमारा यहाँ पे सेकेंड एडजस्टमेंट में हमने बीपी पेड किया है तो इसका करेक्ट क्या करना पड़ेगा, और गलती से BR कर दिया तो एक तो लेस हो जाएगा आपका बीपी में से, लेस फ्रॉम बिल्स पेबल, और दूसरा क्या होगा सर, दूसरा लेस फ्रॉम डेटर। चेक करिए आप बुक में, चेक करते जाइए साथ के साथ। हाँ तुषार नेक्स्ट चैप्टर से कर सकते हो, और बात बाकी आप इसके साथ साथ लेके चल सकते हो। जैस्मिन का है कि सर मेरा 8 इलस्ट्रेशन में डाउट है, ये कौन सा चल रहा है हमारा इलस्ट्रेशन 11, अभी 8 भी देख लेते हैं क्या डाउट है। 8 कौन सा, मेरे ख्याल नोशनल रेंट वाला है ना, एडजस्टेड, अभी देख लेते हैं आपका। ये इलस्ट्रेशन नंबर 11 है कृष्णा, ये 11 है ना, ये 11 है इलस्ट्रेशन नंबर, क्योंकि मुझे स्पेस चाहिए था। सेकेंड एडजस्टमेंट के बाद third adjustment, travelling expense sales representative. हमारा एक ट्रैवलिंग का खर्चा था, पेड करा था रिप्रेजेंटेटिव को, सेल्स रिप्रेजेंटेटिव मतलब सेल्समैन को 5000 for the month of March 21, which was debit personal account include the sundry debtor, जिसको हमने दिखाना था ट्रैवलिंग एक्सपेंस, लेकिन मैंने दिखा दिया सन्ड्री डेटर में। तो adjustment number 3 sir, sales representative travelling expense, travelling expense sir ये दो जगह जाना है, एक तो इसी एक्सपेंस को आप प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में दिखा देंगे क्योंकि आपने दिखाया ही नहीं होगा जब आप डेटर मान चुके होगे तो, और दूसरा क्या करना है, इसको डेटर में से माइनस कर देना है, लेस कर देना है, किसमें से, डेटर में से। तो मैं एक एक करके डिटेल बताता जाऊंगा, आपको बस एडजस्टमेंट इंप्लीमेंट करना है, ठीक है ना। चलिए sir, adjustment number 4, depreciation furniture and fitting 10%। तो एडजस्टमेंट नंबर 4, डेप्रिसिएशन हमारा 10% है। तो अगर हम डेप्रिसिएशन 10% की बात करें, ये तो सिंपल सी बात है सर, लेस कर दोगे किससे, एसेट से, और दूसरा चला जाएगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में। अमाउंट जो भी आए निकल के, अब अमाउंट तो नहीं निकाल सकते ना हम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, provide provision for doubtful debts 5%, और इससे बाद देख लें कोई डेटर से रिलेटेड कोई बातें कर रहा है ये, और कोई बात नहीं है। तो adjustment number 5, provision On debtor. Sir ये दो जगह एंट्री चली जाएगी। अब 5% आपको डेटर में से निकालना है, लेस फ्रॉम डेटर, डेटर, और दूसरा कहाँ चला जाएगा आपका प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, क्योंकि ये एडजस्टमेंट का पार्ट है। जो मैं बता रहा हूं आप बता देना, समझ में आ रहा है ना क्या करना है, सिर्फ मैं एडजस्टमेंट करा रहा हूं ताकि आपके लिए काम आसान हो जाए। चलिए थोड़ा स्पेस बना लिया हमने। अगले एडजस्टमेंट पे चलें, adjustment number 6, goods costing 1500 use by the proprietor. तो एडजस्टमेंट नंबर 6, गुड्स यूज, हालांकि ये हमने पहले करा हुआ है, दो जगह एंट्री जाएगी सर, एक लेस हो जाएगा कहां से, परचेज से, और एक लेस हो जाएगा कहां से सर, कैपिटल से। और कैपिटल से किस नाम से लेस होगा, एज अ ड्राइंग, और परचेज में से भी किस नाम से यूज होगा, एज अ ड्राइंग, दोनों जगह से माइनस हो जाएगा। चलिए कहता है सैलरी इंक्लूड 1200 रुपए paid sales representative who further entitled to commission 5% on net sale. अब यहाँ पे बात करते हैं सैलरी में इंक्लूड है, एडजस्टमेंट नंबर 7। आपको सबसे पहले यहाँ पे जानना पड़ेगा कि भैया यहाँ पे कमीशन सेल्स कितना है। पहले तो यहाँ पे आप बताइए मुझे बुक में देख के सेल्स कितने हैं। बिल्कुल दोनों ही पढ़ना होगा कृष्णा। कितना है सेल्स दे रखा है हमें 60,720। सेल्स बताना है, परचेज रिटर्न से क्या मतलब है सेल्स का। हाँ बिल्कुल 59,720 माइनस करके, ठीक है 59,720। अब आगे देखते हैं, कहता है कि सेल सैलरी, अब सैलरी भी बता दो कितना है। हाँ 16,780। कहता है भैया सैलरी में 12,000 रुपए paid sales representative who further entitled. Sales जो रिप्रेजेंटेटिव था यानी सेल्समैन एक तरीके से, उसको 12,000 रुपए सैलरी में जोड़ा हुआ है, यानी इसके अंदर सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का है, कितने जुड़े हुए हैं 12,000, यहां से माइनस हो गया। अब यहां से माइनस करो चाहे मत करो, मर्जी है। अगर यहां से माइनस करोगे तो एक और न्यू कॉलम, एक और न्यू नाम से लिख दोगे सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, और यहाँ 12,000 लिखोगे। पहले तो इस 12,000 का निपटारा देखो, फिर हम बाद में बात करेंगे। इसका देखिए पहले, ठीक है। आपने माइनस कर दिया सेल्स में से और दूसरी एंट्री अलग से सेल्स रिप्रेजेंटेटिव के नाम से कर दिया, या फिर आप माइनस भी ना करें, उसी में जुड़ा रहने दे, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। आगे बढ़े, who further entitled a commission on net sales. देखिए यहाँ नेट सेल्स की बात चल रही है, यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो किसकी बात चल रही है सर, नेट सेल्स की बात चल रही है। यहाँ पे देखा जाए तो नेट सेल्स की बात चल रही है, तो नेट सेल्स पे 5% कमीशन। अब ये कमीशन इस पे मिलेगा, तो कमीशन जो इसका निकलेगा यानी 59720 इंटू में 5 डिवाइडेड बाय 100। अब ये कमीशन दो जगह चला जाएगा, 2986, ठीक है। अब इस कमीशन का अलग ट्रीटमेंट लेना है आपने और इसका अलग ट्रीटमेंट ले लिया और ये अलग से आ गया जी। अब ये जो कमीशन निकला है, एक तो इसमें ऐड हो जाएगा कमीशन सेल्स रिप्रेजेंटेटिव का, यानी P&L के डेबिट में ही होगा ये भी 2986। ये भी जो मैं काम कर रहा हूं ये कहाँ पे कर रहा हूं मैं, P&L के डेबिट में ही है, ठीक है। और दूसरा ये चला जाएगा सेकंड एंट्री बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, आउटस्टैंडिंग के नाम से, आउटस्टैंडिंग के नाम से। देखिए आप आगे देखें, हाँ ये नहीं भी करोगे तो चलेगा, लेकिन कमीशन वाला करना पड़ेगा। कैसे होगी प्रॉब्लम, आप एक ही जगह से माइनस करके दो वहीं पे दिखा रहे हो, तो बात तो दोनों ठीक है, इसे कहीं और लेके नहीं जाना लाइबिलिटी एसेट्स वगैरह में। चलिए साहब अगली एंट्री, स्टेशनरी चार्ज 1200 रुपए ड्यू ऑन 31। तो यहाँ पे ड्यू की बात कर रहा है, तो ड्यू है तो ये आउटस्टैंडिंग हो गया। तो आउटस्टैंडिंग होने की वजह से एक तो लाइबिलिटी चला जाएगा, एक ऐड हो जाएगा स्टेशनरी पुराने में, अगर नहीं है तो सेम चला जाएगा। Purchase include opening stock, purchase में इंक्लूड है ओपनिंग स्टॉक वैल्यूड 7,000 रुपए, तो आपने क्या करना है, परचेज में से माइनस कर देना है। एडजस्टमेंट नंबर 9 कहता है परचेज इंक्लूड है ना, कितने रुपए? 7,000। तो दो एंट्री करो भाई साहब इसके। सर दो एंट्री क्या करोगे? एक तो लेस कर दोगे आप किसमें से, और दूसरा ओपनिंग स्टॉक में दिखा दो, ऐड कर दो। अगले पे चलते हैं। Sales representative further entitled extra commission 5% net after charging such extra commission, यानी P&L में से जो फाइनल आंसर आएगा, यानी 10वें एडजस्टमेंट का, सबसे पहले तो आप P&L बनाएंगे कुछ इस तरीके से और सब कुछ लिख देना, इसका कमीशन, रिप्रेजेंटेटिव का सब कुछ आ जाएगा। और जैसे मान लेते हैं कि मेरा जो जीपी है ये आ गया सपोज करो 2 लाख, और यहाँ पे सब कुछ कमीशन वगैरह पुराने वाला मान लेते हैं कि 50,000 आ गया। अब जो फाइनल प्रॉफिट आया है हमारा 1.5 लाख का, इसके ऊपर कमीशन निकालना है 5/105, और जो ये कमीशन निकलेगा इस कमीशन को दो जगह दिखाएंगे। एक तो ये आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में कमीशन के नाम से एक्स्ट्रा, और एक दूसरा आ जाएगा हमारा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में, और एक आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में। तो यही काम करना है आपको इस एडजस्टमेंट के साथ। ये 10 के 10 एडजस्टमेंट हमने पूरे डिस्कस कर लिए, इसमें हो जाएगा क्वेश्चन, अब हो जाएगा। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन, बताइए कोई डाउट? कमी आप P&L मैंने बताया ना कि प्रॉफिट एंड लॉस बनाएंगे और बनाने के बाद सिंपली चार्ज करेंगे और कुछ नहीं, ठीक है। चलिए एक साथ नोट कर लेंगे हम। अगला क्वेश्चन ये भी होमवर्क में दिया गया था, तो इस क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। एडजस्टमेंट मैं सभी का करा देता हूं सो that आपको दिक्कत ना हो। इसमें तो कम ही एडजस्टमेंट है, है ना। ये कौन सा क्वेश्चन है सर? क्वेश्चन नंबर भी लिखना जरूरी। हाँ, क्वेश्चन नंबर, इलस्ट्रेशन नंबर 12 करने जा रहे हैं। पहला कहता है depreciation building 5%, furniture and machinery पे 10%। इसमें मेरे कराने लायक कोई चीज नहीं है।
आगे कहता है अलाउड सॉरी ट्रेड एक्सपेंस 2500 रुपए, wages 3500 has not been yet paid. Not been yet paid मतलब ये सर आउटस्टैंडिंग है, तो आपको भी पता है आउटस्टैंडिंग क्या करेंगे, एक तो P&L में एक ट्रेडिंग में जहां जाना है, उसके बाद दूसरा हम लाइबिलिटी साइड में शो कर देंगे। अलाउ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 5%, तीसरा एडजस्टमेंट। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो सबसे पहले आपको लिखना है कैपिटल, और कैपिटल पे इंटू जो 5/100 है ये निकालोगे, और जो भी ये पॉइंट हमारा निकल करके आएगा इसकी दो जगह एंट्री दिखा देनी है। एक तो ऐड कर देना है सर कैपिटल में, और दूसरा एंट्री करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में। जो भी अमाउंट आता है, अभी मुझे अमाउंट पता नहीं है तो मैंने ये बताया, आपने कैलकुलेशन करनी है बस। आगे कहता है make a provision for doubtful debts 5%, ये भी बताने की जरूरत नहीं है। अगले पॉइंट पे चलते हैं। कहता है मशीनरी इंक्लूड 2 लाख रुपए machine purchase on December and wages include 5700 installation, यानी एडजस्टमेंट नंबर 5। अगर आप मुझे बताएं मशीनरी पहले से कितने गिवन है, सर पहले से मशीनरी हमें जो गिवन है that is हमें गिवन है 8 लाख रुपीस, है ना। अब 8 लाख में से आपके 2 लाख रुपए इंक्लूड है मशीनरी परचेज में, तो इसके दो टुकड़े करने हैं हमें, यानी एक हो जाना है 6 लाख और एक हो जाना है 2 लाख, और इसके साथ साथ वेजेस में भी इंक्लूड है, तो सर वेजेस भी लेना है, वेजेस में से आपने माइनस कर देना है, कितने माइनस कर देना है 5700, ये अलग एडजस्टमेंट हो गया एक तरीके से, ये तो होगा ही साथ के साथ, और इसको प्लस कर देना है कहाँ 5700, यानी ये हमारा हो गया 2,57,100 रुपए दिसंबर में। अब हमें ये चेक करना है कि मशीनरी पे डेप्रीशिएशन कितना है, 10%, तो इस वाले पार्ट पे तो पूरे साल का लगाया जाएगा, that is यहां पे डेप्रीशिएशन जो लगेगा वो लगेगा 60,000। इस वाले पार्ट पे चूंकि आपने दिसंबर 20 में खरीदा है और ईयर क्या है, अकाउंटिंग ईयर चेक करके बताओ, मार्च है, तो दिसंबर में तो खरीदा है, तो जनवरी फरवरी मार्च 3 महीने का डेप लगेगा। तो यहां पे जो डेप्रिसिएशन आप चार्ज करोगे वो 3 महीने का करोगे। कैसे सर 3 महीने का लगेगा? 25700 into 3/12 into 10/100। तो सर यहाँ पे आएगा 20,5700 इंटू में 10% डिवाइड 12 इंटू में 3, ये आ गया 5142। तो अगर हम टोटल डेप्रिसिएशन की बात करें मशीनरी की, तो 2 डेप्रिसिएशन लग गया, एक लग गया हमारा ये that is 60,000 और एक लग गया ये that is 5142। और सॉरी, तो आप बुक में चेक करेंगे तो 65,142 दिखेगा, चेक करिए। हाँ 1 रुपए देखो वो तो राउंड फिगर है, तो 65,142 या 43 आपको डेप्रिसिएशन साइड में शो होगा। तो ये इन दोनों को ऐड करके आया है। समझ गए बात कैसे आई है? ठीक है। इसके बाद स्टॉक मेरे हिसाब से ये बताने की कोई आवश्यकता नहीं है, तो इसमें मेन एडजस्टमेंट जो था सिर्फ एक ये था और एक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वाला, जो दोनों बता दिया। बताइए किसी को कोई दिक्कत इसमें? ऐसे थोड़े जल्दी निपट जाएंगे। प्रैक्टिस देखो आपने ही करने हैं, मैं सारे क्वेश्चन नहीं करा सकता क्योंकि इतने बड़े बड़े क्वेश्चन करेंगे, हमें एग्जाम को ध्यान में रख के भी काम करना है ना सारा। सिर्फ हम सोचे एक चैप्टर कर ले, वहां पे साल भर होता था 12th में, तो साल भर हम आराम आराम से एक एक महीने डेढ़ डेढ़ महीने तक चैप्टर को निकाला करते थे। यहाँ पे मात्र 2 महीने बचे हैं आपके पास, सिर्फ 65 दिन बचे हैं, आप गिन लो चाहे। अब 65 दिन में भैया एक चैप्टर अभी खत्म, मैं सोच रहा हूँ जल्दी निपटे तो मैं छोटे छोटे चैप्टर जल्दी से निपटाऊं, आपका थोड़ा सिलेबस फास्ट करूं मैं, ठीक है। बढ़ जाए आगे, चलिए अभी देंगे प्रॉपर नोटिंग का टाइम। अगेन आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 13। चलो 13 है ना, वैसे मेरे को कराना है 13, मैं क्वेश्चन 4 13 बताइए। ये क्वेश्चन मैं इसलिए छोड़ रहा हूं बार बार, ये सिर्फ ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है ना, ये कॉन्सेप्ट बताना है, इसलिए मैं इसको छोड़ के चल रहा हूँ, ठीक है ना। तो ये मुझे कराना है, मेरा काम है। दो ही कॉन्सेप्ट मुझे कराना है, एक पीपीई और दूसरा जीएसटी, एक एक सवाल, ठीक है, और कोई भी नहीं कराना है, ठीक है। चलिए ये पार्टनरशिप वाला है क्या? तो ये भी मुझे कराना है, इसको भी रहने देते हैं, ये मेरे तरफ से रहेगा। इसके ऊपर कुछ भी नहीं लिख रहे, सिर्फ मार्क कर रहा हूँ, यानी मुझे कराना है पूरा क्वेश्चन। ये भी मुझे कराना है, ठीक है। 4 क्वेश्चन हो गए मेरे लाइक। अब देखते हैं, ये भी पार्टनरशिप है क्या? हाँ, ये भी मेरे लिए ही है। 5 क्वेश्चन हो गए। अब आ जाते हैं गुड्स ऑन अप्रूवल बेसिस। शायद ये क्वेश्चन कर लिया था या नहीं किया? नहीं, ये हमने अभी, चलो इसको भी देख लेते हैं। जीएसटी है इसमें? ओके, जीएसटी है, तो आज जीएसटी तो खत्म कर लेंगे, नहीं तो ये कर लिया हमने। इस क्वेश्चन में भी जीएसटी है, इसमें नहीं है। क्वेश्चन नंबर 19, मैं पहले जितना हमने टॉपिक कर लिया उससे रिलेटेड सारे पार्ट करा दूं, और हम आपकी क्लास कल भी रखेंगे, ठीक है। कल मेरा मुद्दा है इस चैप्टर को फिनिश करना। चलिए, एडजस्टमेंट थोड़ा बड़ा बड़ा दिख जाए आपको, चीजें समझ में आ जाए। पहला एडजस्टमेंट, मंजीत गेट सैलरी 12,000 रुपए पर एनम। तो सिंपल सी बात है, सैलरी दिया जा रहा है तो दो जगह एंट्री चली जाएगी, एक आउटस्टैंडिंग के नाम से चला जाएगा क्योंकि आप पहले देखोगे सैलरी नहीं गिवन होगा मंजीत का, तो P&L के डेबिट साइड में और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, तो आउटस्टैंडिंग ट्रीट करना है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अभी जस्ट किया है हमने, तो वैसे ही ट्रीट करना है आपने। बैड डेट्स आपको पता है, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, हाँ अच्छा ये 2.5 है, 1/4 2.5 कैसे होता है, 1/2 है, तो यहाँ पे थोड़ा सा एरर है मेरे में, ये 2.5% है डेटर बैड डेट्स प्रोविजन, ध्यान दीजिएगा। 10% नेट प्रॉफिट जनरल रिजर्व, अब इस जनरल रिजर्व का डी वाला पार्ट करते हैं, यानी 1 2 3 4 डी। आपने सबसे पहले निकालना है नेट प्रॉफिट, सबसे लास्ट का काम होता है। इस नेट प्रॉफिट का आपने 10% निकाल के और दो जगह भेजना है, एक तो उसी P&L में भेज देना है, यानी एक तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में ही आ जाएगा और एक चला जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। इस टाइप का हमने एक एडजस्टमेंट और क्वेश्चन भी देखा है शायद, मुझे जहां तक याद आ रहा है, है ना।
चलिए, it was discovered 1 अप्रैल को स्टॉक, कहता है कि भैया हमने क्या पाया 1 अप्रैल 20 यानी साल के स्टॉक में दो स्टॉक 31 मार्च यानी 1/4/2020 में क्या पाया, जो 31 मार्च 2019 यानी सर इससे पिछले साल की बात कर रहा है, इससे पीछे साल की बात कर रहा है, 31/3/2019 यानी साहब were overcast by 1000 however no entry pass, यानी इस साल का जो हमारा पिछला साल था और इस साल में आके, तो यानी हमारा कहने का मतलब है अगर बात कर रहे हैं तो किसकी बात कर रहा है, डेट पिछले साल के क्लोजिंग की। तो साहब पिछले साल का क्लोजिंग कहता है it was discovered 1 अप्रैल 20 में मिला है ये बातें, और क्या मिला है ये बात कि भाई 31 मार्च 2019 में यानी 1-2 साल पहले जो इसका क्लोजिंग स्टॉक था वो 1000 रुपए से ज्यादा था। इसका मतलब भैया अब जब आपने फाइंड किया होगा फैक्ट, तो वो क्लोजिंग स्टॉक ना रह के इसका क्या बन गया होगा, ओपनिंग स्टॉक। इस एडजस्टमेंट को हमने अच्छे से किया हुआ है, जो बच्चे नए हैं ना वो सारे एडजस्टमेंट करें, और मैं ना सारे एडजस्टमेंट को टॉपिक वाइज भी अरेंज करा दूंगा आपके वीडियो में। तो सर ये 1000 ज्यादा है तो इस केस में क्या करेंगे, ओपनिंग स्टॉक में माइनस कर देंगे 1000 एक एंट्री, और दूसरी एंट्री लेस कर देंगे कहां से, कैपिटल में से 1000। ये हालांकि पहले हमने किया है इसलिए मैं ज्यादा डिटेलिंग में नहीं जा रहा, ठीक है, क्लियर। चलिए सर, ओपनिंग स्टॉक है ही नहीं तो फिर परचेज से माइनस करिए, ओपनिंग स्टॉक नहीं है तो। अब आगे देखते हैं, डेप्रीशिएशन प्लांट एंड मशीनरी और प्रीमिसेस, सिंपल है, prepare trading profit and loss. तो इसमें और मेरे लायक कुछ कराने लायक नहीं था, सिर्फ स्टॉक वाला पॉइंट था, ठीक है। आप चेक करिए, परचेज में से माइनस कर दिया होगा जब ओपनिंग स्टॉक में, ठीक है। तो अगर नहीं है तो मान लेते हैं सारा खत्म हो गया तो हम परचेज से करेंगे, ठीक है। चलिए सर, इसके अंदर भी जीएसटी नहीं है, मेरा ही काम है ये भी, ये होमवर्क में दिया था ना, हाँ ठीक है। चलिए।
पिछला क्वेश्चन नंबर क्या था बता दो, पिछला लास्ट क्वेश्चन जो था ना अभी किया है, that is question number 19, और ये वाला क्वेश्चन नंबर क्या है, ये 20 करने जा रहे हैं। ठीक है, आपको स्टॉक दे रखा है, इसकी एडजस्टमेंट कराने की जरूरत है नहीं। Include in debtor 8,000 due from Ram and creditor 6,000, adjustment number 2। ये हो गया हमारा कॉमन डेट। अब यहाँ पे कॉमन डेट निकालते हो तो कॉमन 8 और 6 में से आएगा 6, और ये दो जगह एंट्री माइनस हो जानी है। एक चला जाएगा क्रेडिटर में से लेस और एक डेटर में से लेस। ठीक है, दो जगह मैंने कराया था ये अलग से सेपरेट एक क्लास के अंदर, जिसमें समझाया भी था होता क्या है। कहता है बिल्स रिसीवेबल इंक्लूड बिल 5,000 रुपए receive from Varun which has been dishonoured. Adjustment number 3, BR dishonoured. Sir जब BR dishonoured की बात चल रही है तो कितने जगह जाएगा एंट्री बताओ? डिसऑनर्ड दो जगह, ये भी हमने हालांकि करा है। एक तो क्या होगा, लेस हो जाएगा फ्रॉम बिल्स रिसीवेबल, डिसऑनर्ड हो गया तो BR खत्म हो गया भाई, डिस्काउंटिंग नहीं है। दूसरा ऐड हो जाएगा साहब कहाँ पे, डेटर के अंदर जाके ऐड हो जाएगा। और प्रोविजन का खासा ध्यान रखिएगा, सारे एडजस्टमेंट के बाद लास्ट में प्रोविजन लगता है। अमाउंट क्या रहेगा, यही 5,000 रुपए सेम जो मैंने बताया है। ठीक है, चलते हैं आगे, आगे देखते हैं। सेल्स इंक्लूड 5,000, सेल्स में इंक्लूड है यानी सेलिंग प्राइस है। On approval basis at a profit 25% on cost, approval not receive. तो अब देखा जाए यहाँ पे तो हमें सेल्स गिवन है 5,000 जो जुड़ा हुआ था, और प्रॉफिट गिवन है that is कितने परसेंट, और 25% ऑन कॉस्ट है, एंड कॉस्ट आपको नहीं पता, तो सबसे पहले तो कॉस्ट निकाल लिए। तो sales is equal to cost plus में जीपी। सर सेल्स है 5,000, कॉस्ट को एक्स मान लीजिए, जीपी हो जाएगा आपका x by 4, तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा 4,000। अब एंट्री कहाँ जाना है, एंट्री दो जगह मूव करेगा, एक तो सेलिंग प्राइस होगा और एक होगा कॉस्ट प्राइस।
यानी सेलिंग प्राइस that is कितने हो गए, एक तो 6000 की 5000 की एंट्री जानी है, एक 5000 की एंट्री जानी है और एक 4000 की एंट्री जानी है। जिसका 5000 की एंट्री दो जगह जाएगा, लेस हो जाएगा कहां से, सेल से, और दूसरा लेस हो जाएगा कहां से, डेटर से, है ना। और सेल्स पता है ट्रेडिंग में होगा और डेटर एसेट्स में होगा। इसकी बात करें तो इसकी एंट्री दो जगह जानी है, ऐड हो जाएगा क्लोजिंग स्टॉक trading account और ऐड हो जाएगा हमारा क्लोजिंग स्टॉक बैलेंस शीट में, और 4-4 हजार रुपए। ये एंट्री होना है एडजस्टमेंट नंबर कितना है, 4 है 6 है, फोर्थ। चलिए अगला कहता है wages include 5000 spent on machinery. तो सिंपल सी बात है, वेजेस के अंदर से क्या करोगे आप, माइनस कर दोगे और ऐड कर दोगे किसमें, मशीनरी में, ये तो हो जाएगा। Create a provision 5% on debtor, जैसे करते आए हैं। प्रीपेड रेंट इंश्योरेंस, तो दो जगह एंट्री चली जाएगा, माइनस एक्सपेंस में से और दूसरा एसेट्स में से चला जाएगा, ठीक है। सारे इलस्ट्रेशन कर लेंगे, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको। ये सवाल आपके एग्जाम में 20 नंबर का आएगा, एक सवाल ध्यान रखना, तो करना तो पड़ेगा। डेप्रीशिएशन आपका कितने हैं, 10%। एडवर्टीजमेंट इंक्लूड है 20,000 का। Spent at the time of launching new product, new product को लॉन्च करने के टाइम पे 20,000 रुपए का एक एडवर्टीजमेंट किया गया। It policy to the business return of such expense 5 year. चलिए सर इस एक्सपेंस को देख लेते हैं। तो कहने का मतलब है एक मैंने एडवर्टीजमेंट किया, that is मैंने किया कितने का। अब कंपनी की पॉलिसी क्या कहती है कि भैया इस 20,000 को आप 5 सालों में राइट ऑफ करोगे, 5 सालों में, यानी डिफरेंट डिफरेंट हर साल दिखाओगे। तो अगर मैं इस साल की बात करूं तो इस 20,000 रुपए में से अगर मैं 5 से राइट ऑफ करूं तो इस साल का खर्चा तो आ जाएगा 4,000, जो कि कहां चला जाएगा, P&L के डेबिट में। ये खर्चा चला जाएगा P&L के डेबिट में। इसके दिखाने के दो तरीके हैं, आप एडवर्टीजमेंट लिखोगे कहां लिखोगे सर? प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में। अगर आपने 20,000 लिख दिया है तो आपने दिखाना तो सिर्फ 4 है, तो लेस कर दोगे कितने? 16,000, और अब बच जाएगा कितना आपका? 4,000, और जो 16,000 है वो चला जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में। ये 16,000 आ जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स में, क्योंकि हमने एक तरीके से 5 सालों में दिखाना है, तो बाकी के 4 साल आगे जाएंगे तो एडवांस हो गया, तो इस तरीके से रहेगा। ये एडजस्टमेंट नंबर है मेरा 9, एडजस्टमेंट नंबर 9। चलिए ये क्वेश्चन भी खत्म हो गया। कौन सा क्वेश्चन था ये? क्वेश्चन था हमारा 20। आगे चलते हैं। इसके बाद क्वेश्चन इसमें लगा ही नहीं क्वेश्चन, और इसके बाद कौन सा क्वेश्चन है? और जनरल मैनेजर, और इसके बाद नहीं लगा। चलो ये तो नहीं, एडवर्टीजमेंट P&L में रह जाएगा 4, पहले से भी एडवर्टीजमेंट है तो पहले से जो एडवर्टीजमेंट है वो रहेगा, उसमें 4,000 और ऐड हो जाएगा। ठीक है, टोटल 29 क्वेश्चन है और हम कितने पे पहुंच पाए हैं अभी? बीच में भी करते हैं। क्लोजिंग स्टॉक में सेपरेट करके दिखा सकते हैं। आदर्श आदेश समझ में नहीं आया आपका क्वेश्चन। अब इसमें से कौन सा नोटिंग करना है बताओ, फिर मैं आगे बढ़ूं, नहीं तो मैं पीछे से दिखा देता हूँ। कौन सा? इसमें पूरा नहीं दिख रहा। आज हमने जो किया है नहीं भेजी। अरे वो जो भेजने वाला आजकल बोलते, कल तो छुट्टी है उसकी। पहले बताओ आज हमने यहाँ से स्टार्ट किया है क्या? करिए नोट।